अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम बनाने वाले हैं पालक गोश्त। तो ये बहुत ही टेस्टी एंड अच्छी रेसिपी बनने वाली है। अगर आप हमारी रेसिपी ट्राई कर रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए देखते हैं कि कैसा बना है। तो हमने यहाँ पर कुकर ले लिया है एंड हमने गैस भी ऑन कर लिया है इसमें। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप तेल। आधा कप तेल ऐड करने के बाद हमने यहाँ पर थोड़े से मसाले डाल दिए हैं, यानी कि हमने एक बड़ी इलायची, तीन हरी इलायची, दो दालचीनी के स्टिक्स। तो हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, लंबे कटी हुई। तो हम इसको अच्छे से ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये अच्छे से ब्राउन होने चाहिए। इसको हम ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ये थोड़ा सा लाइट ब्राउन में कन्वर्ट हो चुका है। आप देख सकते हो ये गुलाबी कलर में कन्वर्ट लाइट ब्राउन में हो चुका है। तो अब आप देख सकते हो थोड़ा सा ब्राउन हो चुका है अभी, यानी ये ब्राउन में कन्वर्ट हो चुका है अभी। तो अब हम ऐड करें यहाँ पर ginger garlic paste one tablespoon. तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं 700 ग्राम गोश्त। तो हमने यहाँ पर ऐड कर लिया है गोश्त एंड इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने एक टीस्पून यहाँ पर नमक ऐड किया है। तो हमने यहाँ पर एक टीस्पून लाल मिर्च ली है। अब हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पर हाफ टी स्पून हल्दी। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पर लिए तीन मीडियम साइज़ के टमाटर एंड सात से आठ हरी मिर्च। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप पानी लिया है एंड इसको हम चार से पाँच सीटी होने तक ऐसे ही रखेंगे।
तो अब हम इसको चार से पाँच सीटी होने तक इसको हम ऐसे ही रखेंगे, यानी पकाएँगे। जब तक ये पकता है तो हम यहाँ पर पालक रेडी कर लेते हैं। हमने थोड़ी सी यहाँ पर पालक ली है। पालक में हम दो कप पानी ऐड कर रहे हैं एंड एक कप हमने ऐड किया है दूध। दूध से हमारा पालक का जो टेक्सचर है बहुत अच्छा हो जाता है तो आप ऐड कर सकते हो। तो आप इसकी जगह यहाँ पर बटर मिल्क भी ले सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारे पालक गोश्त में। तो हम भी इसे थोड़ी देर रख देते हैं गैस ऑन कर कर। आप देख सकते हो अब पालक बहुत सॉफ्ट हो चुकी है। एंड ठंडा करने के बाद अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो आप देख सकते हो चार से पाँच सीटी होने के बाद हम इसको निकाल रहे हैं। तो हमारा गोश्त जो है अच्छे से गल चुका है यहाँ पर। तो हम ठंडा होने के बाद इसको पालक को अच्छे से पीस लेंगे, यानी पेस्ट बना लेंगे इसका। हमने यहाँ पर मिक्सी यूज़ की है। तो हमने अच्छे से इसको पेस्ट बना लिया है यहाँ पर। तो गाइस हम यहाँ पर एक जो है कढ़ाई ले रहे हैं ताकि हम जो है इसका जो पूरा पानी है, यानी पालक में जो हमने पानी ऐड किया उसको अच्छे से ज़िरा लेना है हमको। आप देख सकते हैं पकना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हुए अच्छे से पक रहा है। इसका जब तक पानी नहीं सिरता आपको अच्छे से पकाते रहना है। आप देख सकते हो यहाँ पर अच्छे से ज़िर गया है। आपको इतना ही क्रीमी यानी गाढ़ा आपको क्रीमी टेक्सचर में इसको कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर हम पालक का जो टेक्सचर यहाँ पर है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसका पानी कैसे तो हम इसको थोड़ी देर फिर भी ऐसे पकने देंगे। तो हमने यहाँ पर ऐड किया है कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर हमने एक टीस्पून ऐड किया है यहाँ पर। एंड गरम मसाला हमने हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पर हाफ़ टी स्पून। आप देख सकते हो इसका अच्छा जो है पानी पक रहा है। अब हम ऐड कर देंगे इसका जो हमने पालक का जो मिक्सचर बनाया था, यानी बनाया था, वो हम इसको इसमें ऐड कर देंगे। तो हमने ऐड कर कर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि कितना टेस्टी Yummy दिख रहा है अभी से ही। इसको हम थोड़ी देर पकाएंगे। तो अभी अच्छे से पक चुका है। तो हमने एक छोटे से पैन में, तड़के के पैन में हमने ऐड किया यहाँ पर एक टेबलस्पून सरसों का तेल। इसको हम अच्छे से गरम कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर ऐड किया है दो साबुत लाल मिर्च। इसको हम अच्छे से तड़के, इसको हम तड़के के लिए यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। तो हम इसमें अब ऐड कर देंगे। तो अब देख सकते हैं हम सर्व करेंगे कितना delicious लग रहा है यहाँ पर। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अल्लाह।